हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज का जो टॉपिक जो है स्कीम्स और योजना, तो पूरे हफ्ते की स्कीम्स और योजना के ऊपर जो Current Affairs आई है उन सभी के बारे में हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जो भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सब के लिए भी बहुत ही फायदेमंद होगा। तो इस वीडियो को जो है एंड तक ज़रूर देखिएगा और अभी तक अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए आज का डिस्कशन शुरू करते हैं। तो आज का पहला जो टॉपिक जो है, आंध्र प्रदेश में जो है ब्याज मुक्त ऋण योजना जगनन्ना थोडू लॉन्च किया गया है हाल ही में, तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी आंध्र प्रदेश के जो मुख्यमंत्री है वाई एस जगन मोहन रेड्डी, उन्होंने अभी कई छोटे व्यापारियों और सड़क विक्रेताओं को लाभ पहुँचाने के उद्देश्य से एक जो फ्लैगशिप योजना जो है जगनन्ना थोडू उसको लॉन्च की और 9.05 लाख स्ट्रीट वेंडरों और व्यापारियों को जो है लाभ देने के लिए 905 करोड़ के फंड के साथ ये योजना आवंटित की गई है। और इसका जो उद्देश्य जो है इस योजना का दस हजार रुपये तक सड़क विक्रेताओं और सीमांत व्यापारियों को ब्याज मुक्त ऋण प्रदान करना है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। और ये जो जगनन्ना थोड़ू जो है वो लगभग सौ सॉरी हजार करोड़ रुपए करीब दस लाख लोगों को दिए जाने हैं, जहां सरकार सालाना सौ करोड़ तक का जो ब्याज जो है वो दे देती है। और क्यूआर आधारित स्मार्ट आईडी कार्ड इसका जो है लाभ उठाने के लिए विक्रेताओं को प्रदान किया जाएगा। और विक्रेत ये जो विक्रेता जो है टोल फ्री नंबर 1902 पर डायल करके योजना में नामांकन कर सकते हैं और ऋण राशि सीधे लाभार्थी के बैंक खाते में जमा की जाएगी। और ये इस योजना की निगरानी जो है society for elimination of rural poverty S C R P और मिशन द्वारा आंध्र प्रदेश सरकार के जो नगरपालिका क्षेत्रों M E P M A में जो है गरीबी उन्मूलन के लिए की जाएगी। और इसके जो लाभार्थी जो होंगे वो सब्जी विक्रेता, फल विक्रेता, छोटे दुकानदार, पशु कार्ड विक्रेता और पारंपरिक कारीगर और अन्य असंगठित क्षेत्र के विक्रेता इस योजना के लिए पात्र होगा। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। और अभी एक जो टॉपिक जो है वो है लद्दाख के यूटी को लेह आईएएफ स्टेशन के सबसे ऊंचे स्थान पर सबसे बड़ा सौर ऊर्जा प्रोजेक्ट मिला है, तो ये उसी से रिलेटेड है। तो अभी लेह केंद्र शासित प्रदेश यूटी में लद्दाख को सबसे अधिक ऊंचाई पर सबसे बड़ा और ऊर्जा प्रोजेक्ट मिला है। परियोजना को लेह भारतीय वायुसेना आईएएफ स्टेशन पर स्थापित किया गया है और इस सौर ऊर्जा परियोजना का उद्घाटन जो है पश्चिमी वायु कमान के commander in chief air marshal V R Chaudhari ने किया था। भारत सरकार की मेक इन इंडिया पहल के तहत सोलर फोटोवोल्टिक पावर प्लांट 1.5 मेगावाट के प्रावधान नाम की परियोजना के लिए 22 करोड़ रुपए की लागत आई। और इसका जो उद्देश्य जो है जीवाश्म ईंधन और ऊर्जा उत्पादन के अन्य पारंपरिक तरीकों के साथ मतलब तरीकों को स्थायी और वेल वैकल्पिक सॉरी वैकल्पिक ऊर्जा प्रदान करना है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। अभी नेक्स्ट जो टॉपिक जो है, अभी गोवा के जो सीएम है प्रमोद सावंत, उन्होंने अभी वन टाइम सेटलमेंट स्कीम को लॉन्च किया हाल ही में तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो गोवा के जो मुख्यमंत्री है प्रमोद सावंत, उन्होंने अभी लंबित बिजली बिजली बिल भुगतान के लिए जो छूट प्रदान करने के लिए जो है विद्युत विभाग की ओर से राज्य सर, कल्याणकारी योजना वन टाइम सेटलमेंट OTS 2020 को शुरू की है। इसका जो उद्देश्य जो है महामारी के कारण विभिन्न जो कारणों से लंबे समय से लंबित बिजली बकाया के पुनर्भुगतान के लिए जो है लोगों के हित की सेवा करना। ओटीएस योजना की जो मुख्य विशेषताएँ है वो है कि उपभोक्ता किस्तों में बिल का भुगतान कर सकते हैं। लेट पेमेंट फ़ीस में छूट ग्राहकों को भुगतान की गई शुरुआती राशि या चुकौती की न्यूनतम समय अवधि के आधार पर जो है दी जाती है और भुगतान के लिए जो है लंबित बकाया जो राशि है उसकी कोई सीमा नहीं है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। असम के जो नेक्स्ट जो टॉपिक जो है, असम के मुख्यमंत्री सोनोवाल ने जो है अरुणोदय जो योजना जो है अरुणोदय स्कीम उसको लॉन्च किया है। तो 2 दिसंबर 2020 को असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने राज्य में अरुणोदय योजना शुरू की है और ये योजना को जो है उसका वार्षिक बजट आवंटित किया जाता है। इस योजना को पाँच साल की अवधि के लिए सामाजिक आर्थिक रूप से जो कमज़ोर वर्गों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए चौबीस सौ करोड़ रुपए का वार्षिक बजट आवंटित किया जाता है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो आज के लिए इतना ही है। कल हम फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के पूरे हफ़्ते के Current Affairs के साथ। तब तक के लिए जो है हमारा जो चैनल है उसको देखते रहिएगा। Like, Share, Subscribe करना प्लीज़ मत भूलिएगा। कोई अगर सुझाव हो तो कमेंट करना प्लीज़ मत भूलिएगा, क्योंकि आपका ये जो सपोर्ट है वो हमें बहुत ही मोटिवेट करता है हार्डवर्क करने के लिए। So please keep watching our videos, like, share and subscribe. Take care. जय हिंद।